नमस्कार, मैं हूं महक शर्मा और इस वक्त आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं बसाड़ा टोल प्लाजा की, जहां पर आपको मैं बता दूं कि Karnal के पास के इंद्री के पास के बड़ा गांव से यहां पर आप देख सकते हैं किसान यहां पर आए हुए हैं। बड़ा गांव से किसान यहां पर आए हुए हैं और आप देख सकते हैं पूरी की पूरी कंबाइन लेकर वो अपने घरों से निकले हुए हैं, खेतों से निकले हुए हैं और अब सीधा दिल्ली कुंडली बॉर्डर पर जाने वाले हैं। जी हाँ, ये लाइव और एक्सक्लूसिव तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं IBN24 पर, जहां पर मैं आपको बता दूं कि आने वाली 26 जनवरी की तैयारी पूरे जोरों शोरों से की जा रही है और कंबाइन जो कि जिस तरीके से ट्रैक्टर को किसानों का जहाज माना जाता है, कंबाइन की भी एक बहुत बड़ी अहम भूमिका है खेतों में, जिससे गेहूं काटी जाती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कंबाइन को चलाकर बड़ा गांव से सीधा दिल्ली कुंडली बॉर्डर पर जाएंगे। इनसे बातचीत भी कर लेते हैं, क्या कुछ इनका कहना है आने वाली 26 जनवरी को लेकर, क्या कुछ इनकी तैयारी है। तो अब हम इस वक्त खुद कंबाइन के ऊपर चढ़ चुके हैं इन्हीं किसानों के साथ। क्या नाम है आपका, कहाँ से आप आ रहे हैं? बड़ा गांव से आ रहे हैं। क्या नाम है?
सुमित नाम है जी मेरा, बड़े गांव से आए हम। और ये मेरे भाई है जी मंजीत सांगवान का नाम है, ये डिम्पल है और हमारे साथ हमारी लेबर भी आई हुई है।
आपकी कंबाइन के ऊपर भी सांगवान लिखा हुआ है।
हाँ जी, सांगवान गोत है जी हमारा। और
तो आप कुंडली बॉर्डर पर जाएंगे दिल्ली?
हाँ जी जाएंगे जी, अभी मतलब सिंघू बॉर्डर पे जाएंगे मैडम।
सिंघू बॉर्डर पे जाएंगे मैडम।
सिंघू बॉर्डर पर जाएंगे।
हाँ जी, तो अभी कुछ मतलब ऐसा आदेश नहीं आया वहाँ पे जाने का, तो अभी तो यहीं पे रुके हैं थोड़ी देर, तो अभी लंगर लेके फिर देखते हैं जी आगे।
सामने देश का झंडा लगा हुआ है।
हाँ जी, ये हमारे देश का झंडा है जी, इसको तो जरूरी है लगाना। अभी मतलब जब 26 जनवरी पे वहाँ पे परेड करेंगे तो ये तो बहुत जरूरी है जी लगाना यहाँ पे झंडा।
तो परेड होकर रहेगी 26 जनवरी वाली, तैयारियां बहुत जोर शोर से होगी।
बिल्कुल होगी मैडम, बिल्कुल होगी परेड तो। ये मैं पहले भी किसानों की वजह से होती थी परेड, ये तो बीच में भूल गए थे लोग भाई किसानों को। हमारे लिए पहले देश का झंडा पहले है, उसके बाद किसानी है, उसके बाद हम हैं। मतलब सारा कुछ तालमेल करके जब उसके बाद परेड करेंगे।
तो हाँ, शांतिपूर्वक तरीके से रहने वाला सब कुछ।
बिल्कुल शांतिपूर्ण। अब तक देखो आप कोई लड़ाई दंगा नहीं, इतना शांतिपूर्ण आंदोलन आज तक नहीं हुआ कभी भी। ये पहला देश का आंदोलन है।
लेकिन कैमला गांव में जिस तरीके से सीएम का प्रोग्राम रद्द किया गया, उसके बाद बहुत बड़े सवाल जो है खड़े किए गए किसानों के ऊपर, क्योंकि उन्होंने तोड़फोड़ की वहां पर जाकर।
मैडम आप वहीं थे, पहले कैमला गांव में जो शरारती तत्व हुए उन्होंने हमला किया पहले किसानों के ऊपर, फिर उसके बाद आप देखो मतलब हमको कोई मारेगा तो आराम से तुम भी नहीं बैठेंगे, उसके बाद वो हरकत हुई। उसके लिए भी हम सॉरी मांगते हैं पब्लिक को, जो परेशानी हुई, जिनका गरीब लोगों का नुकसान हुआ उनसे हम माफ़ी मांगते हैं। कोई बड़ी बात नहीं, माफ़ी मांग के आदमी छोटा नहीं होता, कोई ऐसी बात नहीं। और परेशानी हमसे, हम दुष्यंत चौटाला के समर्थक थे शुरू से, हम इंडियन नेशनल लोकदल में, फिर बाद में JJP में, पर हमको उससे ज़्यादा उम्मीद थी, खट्टर से कोई उम्मीद नहीं थी हमको, पर उससे उम्मीद थी, उसने भी हमारे साथ धोखा किया। तो मैं आने वाले टाइम में बिल्कुल सुपड़ा साहब है जी JJP का, उनसे ज़्यादा नाराजगी हमको।
तो ट्रैक्टर ट्रॉली में क्यों नहीं जा रहे, पूरी की पूरी कंबाइन लेकर ही क्यों जा रहे हो?
हमारे पास तो कंबाइन ही है जी, दो ट्रैक्टर नहीं है अपने पास।
ट्रैक्टर तो मैं मैडम ये जहाज माना गया, ये राफेल है, जैसे प्रधानमंत्री मोदी लाए ना भाई, पहले जहाज की जगह जहाज से काम ना चला, अब राफेल लेके आए, तो हम ये राफेल लेके आए हैं।
हाँ।
अब जब काम नहीं चलेगा तब राफेल से जैसे बैरिकेड तोड़ने पड़ेंगे उधर, तो ट्रैक्टर से नहीं टूटेंगे, फिर इससे
एवरेज कितनी देती है ये?
एवरेज तो मैडम 2.5-3 की है, अफोर्ड कर लेंगे, कोई बात नहीं। जब हम अपनी फसल काटते हैं, जब भी इसमें डीजल डलवाते हैं, अब हमारे हक की लड़ाई है। अब किसानों की फसल ही नहीं होगी जब, तो हम क्या काटेंगे। पिछले साल भी हमारा सीजन खराब गया, हेमा मालिनी ने सारी गेहूँ निकाल दी उधर, सारी हाथ से काट दी, हमारी कंबाइन घर ही खड़ी रहेगी। अब पिछले सीजन खराब हो गया, अब की बार उनसे हाथ जोड़ते हैं हेमा मालिनी से, अब की बार गेहूँ ना काटे, हमारा भी दाल रोटी चलने दें, हम अपने हार्वेस्टर से निकाल लेंगे।
तो अब किसान जो है अब सड़कों पर बैठे हुए हैं, खेती कौन कर रहा है?
खेती महिलाएं हैं मैडम। अब जैसे मैं मेरी उम्र है 20-22 साल उम्र है, हमारे बड़े बुजुर्ग हैं जो सब बॉर्डर पे बैठे हम कर रहे हैं, महिलाएं कर रही हैं सारा काम, काम नहीं रुकने देंगे। अभी देखो मैं चलो आंदोलन चल रहा है, कोई बात नहीं। अब आप जैसे हो लॉकडाउन में कितनी परेशानी हुई शहरों में, गाँव में कोई परेशानी नहीं, चाहे एक साल लॉकडाउन लगा के देख ले मोदी, गाँव में कोई परेशानी नहीं है, एक दूसरे से मांग के काम चला लेते हैं लोगों में। और शहर में क्या है, शहर में तो मांगने से भी नहीं देते अड़ोसी पड़ोसी।
तो कानूनों से क्या डर लग रहा है कि अभी तो आप अपनी चला रहे हैं, अभी जैसा आपका मन करता है आप करते हैं, तो जब कानून आ जाएंगे उसके बाद कंबाइन चला पाएंगे या क्या कर पाएंगे, क्या डर है?
मैडम आप देखो, मान लिया आप अगर सरकारी चैनल में होती वर्कलोड बिल्कुल कम है, सरकारी आप मुलाजिम हो गए तो बिल्कुल ही मजे की ज़िंदगी है। प्राइवेटाइजेशन किसी भी चीज़ का है वो मतलब गलती है। प्राइवेट नौकरियों में देख लो आप, अगर वो 10,000 का काम करवा रहा है तो उससे कम से कम 1 लाख का प्रॉफिट ले रहा है वो। किसी भी चीज़ में प्राइवेटाइजेशन होना चाहिए। फिर गवर्नमेंट किस चीज़ की, जो प्राइवेट ही करना था फिर गवर्नमेंट का नाम क्यों रखा?
तो आपको कहीं ना कहीं ये भी डर सता रहा है कि किसी और की कंबाइन ना चलानी पड़ जाए?
ये तो लाजमी बात है। अगर मेरी बात सुनो, अगर कोई मतलब उद्योगपति आ गए इधर, अडानी अंबानी आ गए, वो अपनी हार्वेस्टर लेके आएंगे, हम तो खाली बैठेंगे, फिर उनकी चलानी पड़ेगी, पेट तो पालना है ना। वैसे मैं आम जनता से कहना चाहूँगा, हमको तो कोई परेशानी नहीं है, गेहूँ अपनी, चावल अपने, दाल मसाले सब अपने, हमारे अपना उगाएंगे खाएंगे। परेशानी तो जो आम जनता उनको आने वाली है, आने वाले टाइम में हमारी कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम तो अपना उगाएंगे, अपने अपने खाएंगे, हमको कोई परेशानी नहीं है। वो तो जो आम जनता है, जो 10 की चीज़ उनको 100 में 150 मिलेगी, उनको परेशानी होगी, उनके लिए लड़ रहे हैं हम। हमारा कोई अपना लालच नहीं है, हम भूखे नहीं मरेंगे, ना पहले मर रहे थे ना आने वाले टाइम में मरेंगे। कुछ लोग बोल रहे हैं फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, अब भाई ये उद्योगपति बनाते हैं, ट्रैक्टर मशीन बनाते हैं, उसी से तुम काटते हो। आज से पहले जब ये नहीं था, जब के भूखे मर रहे थे हम, जब भी गेहूँ कटती थी, जब भी लोग झाड़ते थे, जब भी लोग खाते थे, सारा काम हो रहा था। किसान भी ना कुछ नहीं है, ये बात जनता सीख ले। हम उनके लिए लड़ रहे हैं, अपने लिए कोई लड़ना नहीं है हमारे पास।
अगर मैं सुप्रीम कोर्ट की बात करूं, दिल्ली पुलिस की बात करूं, तो दिल्ली पुलिस ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई थी कि इस पर रोक लगाई जाए, क्योंकि जो रिपब्लिक डे है, गणतंत्र दिवस है, वो इंटरनेशनल लेवल पर हम उस दिन बेइज्जती नहीं करवा सकते अपने देश में। कुछ इसके बारे में भी कहना चाहेंगे?
मैं एक बोलना चाहूँ, अगर उनको बेइज्जती लगती है ना, किसान बेइज्जती लगती है, तो उनको देश से निकाल दें।
पहले ही मैंने आतंकवादी घोषित कर दिया तो देश से निकाल दे, जो हमसे बेइज्जती होती है। हम दूसरे देशों में हमारी पहचान है इंडिया की, इधर का क्वालिटी है खाने की, मतलब जो गेहूं की क्वालिटी, चावल की क्वालिटी, मसालों की क्वालिटी, अगर उनको हमें बेइज्जती लगती है हमको देश से निकाल दे।
पंजाब हरियाणा खेती के लिए माना जाता है।
माना जाता है मैडम, बिल्कुल माना जाता है। नाम है, मतलब जैसे एरिया में हम बैठे हैं तो जन्नत है। अभी मेरे पास मध्य प्रदेश से किसान आए हुए थे, उनको इधर से गाय लेनी थी, तो हमने उनसे बात किया कि भाई वो बोल रहे तुम आंदोलन क्यों कर रहे हो। मैंने पूछा उससे क्यों काट के आए थे तेरी मार्च में, बोला हाँ बिक अक नहीं, अभी उधर से मैसेज नहीं आया मंडी में से, उधर 50-50, 100-100 किलोमीटर के मंडी नहीं है और मंडी की वजह से वो किसान पीछे हैं। मैंने बोला तुम क्यों नहीं आंदोलन करते हैं, कोई समर्थ नहीं है, हमारे पास पैसा नहीं है इतना। अब हम इसलिए लड़ रही हैं कभी हमारा MP Bihar UP वाला हाल हो जाए इधर, फिर हम भी उधर अब उधर काम करने के लिए जाते हैं, हमारी इज्जत करते हैं वो। मतलब 100-100 एकड़ वाला किसान भी हार्वेस्टर वाले के पास पीछे पीछे घूमता है, अभी मेरी काट मेरी काट। हमारे इधर क्या अभी किसान में समर्थ है, वो बोलता काट दो, बोल नहीं मैं अपनी लेके आऊँगा, इतना समर्थ है। अभी आने वाले टाइम में वही हाल हो जाएगा हमारा, जो मंडियाँ बंद होगी।
इस 26 जनवरी को पूरे 2 महीने कंप्लीट हो जाएंगे आंदोलन को, ठीक है। तो अभी तक जो है सरकार की तरफ से तो कोई आश्वासन नहीं हो रहा है। 10 दौर की बैठकों की अगर मैं बात करूं, बैठकों पर बैठकें हो रही हैं, लेकिन कोई भी आश्वासन निकल कर नहीं आ रहा, कोई नतीजा सामने नहीं आ रहा। कुछ कहना चाहेंगे इस बारे में?
तारीख पे तारीख तो मैडम सन्नी देओल ने दे दी उनको, सन्नी देओल बीजेपी में रल गया, उसने दे दी भाई तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख देते जाओ, पर हमको कोई तारीख की जरूरत नहीं। 26 जनवरी को हमारा फैसला हो जाएगा, क्यों अभी तो आंतरिक मामला है, 26 जनवरी को पूरी दुनिया देखेगी भाई क्या हुआ उधर।
एक दिन का समय मांगा गया था 10वें दौर की बैठक के लिए, 19 को वो बैठक होनी थी लेकिन कल हुई, उसके बाद भी कोई बड़ा नतीजा सामने निकल कर नहीं आया।
अभी वो परीक्षा ले रहे हैं किसानों की, भाई मान जाए मान जाए मान जाए, पर मानने वाले नहीं है किसान, अपना हक लेके जाएंगे हम। मतलब मैं तो इसका गवर्नमेंट का फायदा हाथ जोड़ के निवेदन है भाई, ये इतना भाईचारा हमारा बना दिया हरियाणा पंजाब यूपी बिहार के लोग।
अब सरकार तो कह रही है कि हम 1.5 सालों तक इन कृषि कानूनों पर रोक लगा देंगे, लेकिन किसान नहीं मानने को तैयार। इसके ऊपर क्या कहना चाहेंगे?
एक बात बताओ मैडम, जो चीज़ आज गलत हो 1.5 साल बाद सही हो जाएगी। मतलब किसान ये सरकार खुद मान गई अभी हमने गलती की है,
मतलब कहीं ना कहीं सरकार चाहती है कि आप लोग ये आंदोलन खत्म करके वापस अपने घरों में
चले जाएं, फिर आंदोलन जोड़ने में फिर टाइम लगेगा। वो सोच रहे 1.5 साल बाद अपना कर देंगे लागू, ऐसा नहीं है, आप तो रद्द करा के ही जाएंगे बस।
और गुरनाम सिंह चढ़ूनी पर जिस तरीके से इल्जाम लगाए गए थे उसके बारे में भी कुछ कहना चाहेंगे? संगठनों को तोड़ने की कोशिश की जा रही थी।
सब गलत है जी, वो इल्जाम को मतलब गुरनाम सिंह चढ़ूनी जी को बदनाम करने की है। उन्होंने बताया था कि ये मतलब पहली चाल चली, दूसरी भी चली, तीसरी भी चली, अब चौथी चाल चली है उन्होंने गुरनाम सिंह चढ़ूनी जी के द्वारा भाई आंदोलन को ख़त्म किया जाए। 10 करोड़ में क्या होगा जी उनको? अभी वो इस साल में है कि वो अगर हर हरियाणा के 90 में है मतलब हल्के हैं तो उनमें हर किसी को टिकट दे सकते हैं।
तो वो 10 करोड़ में क्या होगा जी उनका? ये मतलब
दिल्ली में किसान नेताओं को एनआईए के नोटिस जारी किए जा रहे हैं, उनसे पूछताछ की जा रही है, 2-2 3-3 घंटे उनको बिठाकर उनसे पूछताछ की जा रही है कि फंडिंग कहां से आ रही है।
सोचने वाली बात।
इन सब बातों पर सवाल उठ रहे हैं।
फंडिंग तो मैम किसान कर रहे हैं, फिर अब यही जब अनाज खाते हैं लोग, गवर्नमेंट अनाज लेती है, जब तो नहीं पूछती अनाज कहाँ से आ रहा है। अब
सिख फॉर जस्टिस के झंडे लगे हुए हैं। अगर मैं टिकरी बॉर्डर की बात करूं वहां पर, तो ये कहा जा रहा है कि जो खालिस्तानियों के समर्थक हैं वो फंडिंग इकट्ठा कर रहे हैं फॉरेन कंट्रीज से।
आपने दिया है मैडम फंडिंग, फिर कहाँ से आ रहा है फंडिंग?
जी नहीं,
किसी एक आदमी से पूछ लो भाई जिसने अपनी श्रद्धा से 150 किसने खाने के लिए इधर लंगर चल रहा है आपके सामने, कितने दिन से चल रहा है, आपने हमने थोड़ा थोड़ा इकट्ठा करके दिया भाई, खाने का सबसे बड़ा पुण्य है, इसमें फंडिंग की क्या जरूरत है मैडम?
550 सालों से जिस तरीके से गुरु नानक देव जी कह रहे हैं कि लंगर चल रहा है और वो आगे चलता रहेगा आने वाले
लंगर चलता रहा है,
अगर 1000 लोगों में कोई 50 आदमी गलत बढ़ जाए तो 1000 के 1000 ही गलत रहते हैं जी।
100 सालों तक।
मतलब वहाँ पे इतनी पब्लिक ठहरी हुई है अभी, तो उनमें हाँ जी कुछ गलत भी चले जाते हैं, तो उनकी वजह से सबको तो नहीं गलत ठहराया जा सकता ना।
उन्हीं के एजेंट है बीच में,
सभी किसान अपने उसके लिए खड़े हैं। और मैं दुष्यंत चौटाला इतना मतलब बेकार निकला कि पूछो ही मत। मतलब वो कहता है कि
मतलब बहुत उम्मीद थी।
हरियाणा सरकार के लिए भी कुछ कहना चाहेंगे?
हरियाणा सरकार से ही कहना चाहेंगे, देखो सुपड़ा तो साफ हो ही लिया उनका, बस ये बच्ची कुछ इज्जत बचा लें अपनी, किसानों के साथ खड़े हो
अब
जब तक किसान आंदोलन चलेगा तब तक कोई भी राजनीतिक कार्यक्रम नहीं होने वाला।
जाएं। नहीं होने देंगे, बिल्कुल नहीं होने देंगे।
नहीं होने देंगे।
राजनीति से तो है ना, मैं तो
गृह मंत्री अमित शाह ने भी कहा है कि इस पर रोक लगाई जाए, जब तक किसान आंदोलन चल रहा है कोई राजनीतिक कार्यक्रम ना किया जाए तो ही बेहतर है।
ये कैमला वाला हल होने वाला मैडम सभी जगह, डर तो अपना है उनको, इधर तो बच गए, हेलीकॉप्टर उतर जाता, पता नहीं क्या हो जाता। इतनी बेइज्जती आज तक मुख्यमंत्री की किसी की हुई नहीं जितनी उसकी हुई है। बोलने का मैडम उनको पता नहीं क्या बोलना है, किसी को कुछ ही बोल देते हैं।
26 जनवरी को 26 अगस्त कह देते हैं उनको, मतलब रट्टा मार के नहीं आते पूरी तरह।
तो अभी तो किसानों के द्वारा ये कहा जा रहा है कि 26 जनवरी को हम उधर नहीं जाएंगे जहां पर देश का तिरंगा फहराया जाता है, लाल किले तक नहीं जाएंगे, हम बाहर बाहर के एरियाज हम पकड़ लेंगे। लेकिन आपको क्या लगता है क्या स्थिति रहने वाली आने वाली 26 जनवरी को?
देखिए जैसा हमारे मतलब बड़े गुरनाम सिंह चढूनी जी हैं, उनके साथ जो है साथीगण वो जैसा कहेंगे वही करेंगे जी।
संगठन जैसा भी फैसला लेगा जी हम उनके साथ हैं, वो जो भी बोलेंगे बस जो भी बोलेंगे उनके साथ हैं जी हम। कोई हमको अपनी खुद का कोई लालच नहीं है, हम किसानों का साथ ले रहे हैं और हम आम जनता के लिए लड़ रहे हैं, ये संदेश जरूर पहुंचाना सभी बात।
बाकी सभी किसानों से अपील करना चाहेंगे 26 जनवरी के लिए वो भी ज्यादा से ज्यादा एकत्रित हो।
बिल्कुल जैसा भी आगे से ऑर्डर आए ऐसा ही काम किया जाए। अगर वो 1000 ट्रैक्टर मांगते हैं तो 2000 पहुंचाएं उधर, ठीक है मैडम, अपने हक के लिए लड़ रहे हैं किसी का।
अभी आप देख लीजिए कितने पब्लिक जा रही है, मतलब कितने किसान जा रहे हैं।
लुधियाना, अमृतसर, तरनतारन, हर जगह से आज ट्रॉलियां ही ट्रॉलियां।
अमृतसर ये देख लो, पाकिस्तान का बॉर्डर ही आ गया अमृतसर जाके, तो उधर से इतनी दूर से लोग आ रहे हैं, बताओ। अब बुजुर्ग देख लो आप आपके सामने, इनकी कोई उम्र आंदोलन करने की।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बड़ा गांव के किसान हैं जो कि पूरी की पूरी कंबाइन लेकर यहाँ से निकले हैं और अब दिल्ली टिकरी बॉर्डर तक जाएंगे, कुंडली बॉर्डर तक जाएंगे, किसानों का समर्थन देने के लिए जाएंगे, 26 जनवरी की परेड में हिस्सा लेने के लिए जाएंगे। आप सभी लोगों से भी अपील रहेगी कि इस खबर को, इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर ज़रूर कीजिए। देखिए ये आपके देश के किसान हैं जो इस वक्त सड़कों पर हैं, बड़े बड़े ट्रैक्टर ट्रॉलियों में है और यहाँ पर तो आप देख सकते हैं पूरी की पूरी कंबाइन में आगे देश का झंडा लगा हुआ है और इसको लेकर दिल्ली जा रहे हैं। और 26 जनवरी की पूरी तैयारियां हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से किसान कर रहे हैं और आगे जैसा भी किसान नेताओं द्वारा, संगठनों द्वारा जो भी ऑर्डर इनको मिलेगा उसी को ये फॉलो करेंगे। और 26 जनवरी को क्या कुछ स्थिति रहने वाली है वो भी IBN24 आपको पल पल की अपडेट देता रहेगा। आप सभी लोगों से अपील रहेगी कि इस खबर को, इस वीडियो को साथ के साथ शेयर जरूर करें। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूं आप सभी के साथ महक शर्मा, अपने सहयोगी रिंकू कौशिक के साथ। हरियाणा के बसाड़ा टोल प्लाजा की ये तस्वीरें हैं और इन तस्वीरों को जितना ज़्यादा हो सके शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।